जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel study platform में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग 7 जुलाई 2024 को CTET के PAPER 2 के 150 प्रश्नों के answer key को देखने वाले हैं। तो जिन लोगों का 7 जुलाई 2024 को CTET का पेपर रहा होगा तो वो यहाँ से देखकर अपना answer key मिला सकते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। साथ ही साथ वीडियो पसंद आए दोस्तों तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन के साथ जो कि सीडीपी से रिलेटेड सवाल पूछा गया उससे इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। फर्स्ट सवाल है कि प्रगति प्रगतिशील शिक्षा में बच्चों को किस तरह देखा जाता है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ज्ञानवर्धक और अर्थ की रचना करने वाले के रूप में बच्चों को देखा जाता है प्रगतिशील शिक्षा में। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि छात्रों के लिए कक्षा में प्रतिक्रिया सबसे अधिक प्रभावी होती है जब, तो जब कब ऐसा होगा कि यह सीखने की गतिविधि के दौरान और पश्चात भी होता है। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2। नेक्स्ट है अभिकथन और कारण से रिलेटेड सवाल, किशोरावस्था के दौरान जेंडर अपेक्षाओं के अनुरूप स्त्रीत्व या पुरुषत्व की परंपराओं का पालन करने के लिए दबाव बढ़ जाता है। कारण इसका दिया गया कि जेंडर और जेंडर भूमिकाएं जैविक रूप से निर्धारित की जाती है, तो ये जैविक रूप से नहीं बल्कि सामाजिक रूप से निर्धारित किया जाता है। तो ये तो सही, अभिकथन तो बिल्कुल सही है, लेकिन कारण इसका क्या है, गलत है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन 3। नेक्स्ट सवाल है कि सुनीता एक 12 वर्षीय लड़की विशेष संगीतीय क्षमता रखती है, उसके माता पिता दोनों ही निपुण गायक है और वे सुनीता को अपनी आवाज़ को और बेहतर करने के लिए प्रशिक्षण कक्षा में भेज रहे हैं। सुनीता की यह क्षमता संभावित रूप से किन कारकों के अंतःक्रिया का परिणाम है, तो यह किसका परिणाम है, तो आनुवांशिकता और वातावरण का। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3। नेक्स्ट है संवेदनशील अवधि वह समय अवधि है जिसके दौरान खाली स्थान विशेष रूप से समान विकास के लिए महत्वपूर्ण होता है, तो याद रखना है पर्यावरणीय कारक जो होता है विशेष रूप से समान विकास के लिए महत्वपूर्ण होता है। करेक्ट आंसर हो जाएगा 3। नेक्स्ट, विद्यार्थियों में समालोचनात्मक चिंतन को विकसित करने के लिए एक शिक्षक को क्या करना चाहिए, तो ऐसे सवाल देने चाहिए जिसमें निष्कर्ष और व्याख्या दोनों क्या हो दोस्तों शामिल हो। करेक्ट आंसर हो जाएगा 3। नेक्स्ट सवाल है कि एक शिक्षिका खुद से पूछती है कि मैं ऐसे अनुभव कैसे प्रदान कर सकती हूँ जिसमें छात्रों को पर्यावरण में विभिन्न प्रकार की वस्तुओं को वर्गीकृत करने और उनकी वर्गीकरण के स्कीमों का विश्लेषण करने की आवश्यकता हो। वह छात्र में किस बुद्धिमत्ता को बढ़ावा देने की कोशिश करिए, तो याद रखना है प्राकृतिक बुद्धिमत्ता यानी नेचुरलिस्टिक इंटेलिजेंस को बढ़ावा देने का कार्य कर रही है। नेक्स्ट सवाल है कि महारत हासिल करने के लक्ष्य निर्धारित करने से छात्र की अभिप्रेरणा और योग्यता के बारे में विचार कैसे प्रभावित होता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा कि यह अक्सर योग्यता के वृद्धिशील दृष्टिकोण में बढ़ी हुई आंतरिक अभिप्रेरणा और विश्वास को क्या करता है, दर्शाता है। नेक्स्ट सवाल है कि रमा एक शिक्षक है जो वाइगोत्स्की के सिद्धांत को अपनी कक्षा में लागू कर रही है और वह एक चुनौतीपूर्ण कार्य को पूरा करने के लिए अपने छात्र छात्रों को समूह में काम करने के लिए नियुक्त करती है। कार्य के दौरान एक छात्र एक महत्वपूर्ण संकल्पना को समझने के लिए संघर्ष करता है। रमा के लिए इस छात्र को मदद करने का सबसे प्रभावी तरीका क्या होगा? तो सबसे प्रभावी तरीका होगा कि छात्र के साथ समस्या पर काम करे और समूह के अन्य सदस्यों को शामिल करते हुए शामिल करते हुए मार्गदर्शन और प्रतिपुष्टि प्रदान करे। करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर। नेक्स्ट सवाल है अभिकथन और कारण से रिलेटेड शिक्षकों को विद्यार्थियों के बीच बहस, चर्चा और सहयोग को प्रोत्साहित करना चाहिए, तो ये बिल्कुल सही है। कारण इसका दिया कि ज्ञान उत्पादक एक निष्क्रिय प्रक्रिया, तो निष्क्रिय नहीं बल्कि सक्रिय प्रक्रिया, तो ये ऐसे ही गलत हो गया। तो अभिकथन सही है लेकिन इसका कारण क्या है, गलत है। नेक्स्ट सवाल है कि भावनाओं, व्यक्तित्व और सामाजिक संबंधों में परिवर्तन और स्थिरता किस विकास में शामिल है? तो यह भावनात्मक विकास में शामिल है। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। नेक्स्ट सवाल है कि छात्रों के विविध समूहों को पूरा करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सांस्कृतिक रूप से उत्तरदायी शिक्षण का सही वर्णन करता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा वन, टू एंड थ्री, यानी सुविचारित, अनुकूलित और विभेदित। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option three. नेक्स्ट है हमारा सवाल अभिकथन और कारण से रिलेटेड स्कूलों को उस ढांचे के भीतर कार्य करना चाहिए जो तैयार उत्पाद और सीखने के परिणामों का आकलन करते हैं, तो यह गलत है। कारण इसका देखना है कि सीखना पक्के तौर पर अनुक्रमिक और पदानुक्रमित होना चाहिए, तो यह भी स्टेटमेंट जो है दोस्तों इसमें गलत दिया हुआ है, दोनों के दोनों स्टेटमेंट इसमें गलत है। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर। नेक्स्ट है लेव वाइगोत्स्की के अनुसार भाषा और विचार के बीच क्या संबंध है? तो याद रखना है लेव वाइगोत्स्की के अनुसार भाषा और विचार में क्या संबंध है? तो भाषा और विचार विकास की जटिल विनिमय प्रक्रिया है, यह संबंध है। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर। नेक्स्ट सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित युग्म है? तो याद रखना मानक संदर्भित मूल्यांकन जो होता है साथियों के प्रदर्शन की तुलना करता है, यह सही इसमें दिया गया। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। नेक्स्ट सवाल है कि निम्नलिखित में से क्या दृष्टिबाधित विद्यार्थियों को कक्षा में भागीदारी लेने में बाधा डालता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा मुद्रित पाठ्यपुस्तकें और नोट्स। नेक्स्ट सवाल है सत्रह नंबर की लॉरेंस कोहलबर्ग ने बच्चों के नैतिक विकास का अध्ययन करने के लिए किस विधि का प्रयोग किया था? तो याद रखना है करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, बच्चों के सामने नैतिक दुविधाएं रखना और अनुक्रियाओं को समालोचना करना। नेक्स्ट सवाल है हमारा कि रचनावादी शिक्षण विद्यार्थियों को खाली स्थान अधिक अधिगम की ओर ले जाता है, तो याद रखना है खोज आधारित आधारित यानी डिस्कवरी लर्निंग की तरफ यह ले जाता है। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मतलब वन। पठन वैकल्प वैकल्य से जूझ रहे छात्रों को पढ़ना सिखाया जा सकता है, तो याद रखना है कैसे सिखाया जा सकता है? तो यह सिखाया जा सकता है व्यवस्थित ध्वन्यात्मक प्रशिक्षण के माध्यम से, यानी थ्रू सिस्टमेटिक फोनोलॉजिकल ट्रेनिंग के द्वारा। कौन से स्टूडेंट को? तो डिक्स डिस्लेक्सिया से जो पीड़ित स्टूडेंट है उनको। नेक्स्ट सवाल है हमारा कि जिन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत यह बताता है, क्या बताता है कि पाठ्यक्रम को बच्चों के आयु व चरण को ध्यान में रखकर तैयार किया जाना चाहिए। नेक्स्ट हमारा सवाल है कि आप एक शिक्षक है जो अपने छात्रों को पढ़ा संज्ञानात्मक कौशल विकसित करने में मदद करना चाहते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी रणनीति इस प्रकार के चिंतन को बढ़ावा देने के लिए सबसे अधिक संभावना है? करेक्ट आंसर हो जाएगा छात्रों को अपने स्वयं से सीखने और सोचने की प्रक्रिया पर विचार करने के लिए प्रोत्साहित करना। नेक्स्ट सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन स्वालीनता यानी ऑटिज्म के संदर्भ में सही है? तो यार याद रखना है कि स्वालीनता जो होता है यानी ऑटिज्म जो होता है एक तंत्रिकीय विकासात्मक विकासात्मक विकार होता है, यानी autism is neuro development disorder, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल है कि पियाजे और वाइगोत्स्की के सिद्धांतों में एक प्रमुख समानता क्या है? तो दोनों में प्रमुख समानता कि बच्चों की स्वयं की शिक्षा में संलग्नता और जुड़ाव, यही दोनों में समानता। करेक्ट आंसर हो जाएगा थ्री। नेक्स्ट है अभिकथन और कारण से रिलेटेड सवाल की अभिकथन है कि शिक्षकों को शिक्षार्थियों के बीच व्यक्तिगत विभिन्नताओं का सम्मान करना चाहिए और सभी शिक्षार्थियों की आवश्यकता के अनुसार अपने शिक्षण का समायोजित करना चाहिए। तो ये बिल्कुल सही है अभिकथन। कारण इसका गलत दिया है कि शिक्षक की विविध पृष्ठभूमि के शिक्षार्थियों को पढ़ाते समय उनके बीच सहयोग, समूह कार्य और बातचीत से बचाना चाहिए। तो बातचीत से बचाना नहीं चाहिए दोस्तों, बल्कि और उसे क्या करना चाहिए, प्रमोट करना चाहिए। तो ये सही है, लेकिन आर गलत है, याद रखेंगे। किस अधिगम की रणनीति में बच्चों द्वारा दूसरों को सीखना शामिल है जो उन्हें सीखा है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा पारस्परिक शिक्षण यानी रेसिप्रोकल टीचिंग। नेक्स्ट सवाल है 26 नंबर, अभिकथन और कारण से रिलेटेड सवाल है कि एशियाई संस्कृति में जो सामाजिक सद्भावना पर जोर देते हैं, क्रोध को अभिव्यक्ति को प्रोत्साहित किया जाता है और श्रम को प्रोत्साहित किया जाता है। तो ये सही है। कारण दिया है भावनात्मक व्यक्ति परक है और सीखने में भूमिका नहीं निभाता है, तो यह सीखने में भूमिका निभाता है, तो ये तो सही है, लेकिन क्या है दोस्तों आर गलत है यहाँ पर। Twenty seven twenty seven number question है, जिन पियाजे के अनुसार बच्चे वयस्कों से किस प्रकार भिन्न है? तो याद रखना बच्चों की सोच वयस्कों से गुणात्मक रूप से क्या होता है, भिन्न है, इस रूप में बच्चे वयस्कों से भिन्न है। नेक्स्ट सवाल है हमारा कि निम्न में से कौन सा प्रश्न विश्लेषणात्मक चिंतन को बढ़ावा देता है? तो भारत में जनसंख्या वृद्धि के विभिन्न कारण क्या हैं, यह जो है प्रश्न ऐसे हैं जो विश्लेषण विश्लेषणात्मक चिंतन को क्या करते हैं, बढ़ावा देते हैं। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। 29 नंबर क्वेश्चन है, समावेशी कक्षाओं में क्या होता है? तो अलग अलग भिन्नताओं के अनुसार विभेदित निर्देश दिए जाते हैं। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट सवाल है अभिकथन और कारण से रिलेटेड कि शिक्षकों को बच्चों को प्रयोग के लिए बहुत सारे अवसर देने चाहिए और उदाहरणों और गैर उदाहरणों पर चर्चा करनी चाहिए, तो यह बिल्कुल सही है। और बच्चों में गलत धारणाओं से निपटने का एक रचनात्मक तरीका विपरीत उदाहरण प्रदान करना है, तो कारण भी इसका सही क्या कर रहा है, एक्सप्लेनेशन कर रहा है। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, मतलब वन। अब हम लोग दोस्तों सोशल स्टडी यानी सोशल साइंस से रिलेटेड सवाल को देखते हैं।
भारत के मानचित्र, भौतिक मानचित्र में यदि आपको दक्कन के पठार को पहचानना हो तो यह किस रंग का रंग से दर्शाया जाता है? तो पठार को हम लोग किस रंग से दर्शाते हैं? तो पीला रंग से दर्शाते हैं, याद रखना है आपको। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से मृदा अपरदन और क्षीणता को नियंत्रित करने का, करने के उपाय क्या हैं? तो सबसे पहले मृदा अपरदन को रोकना है तो अति चढ़ाई तो नहीं होगा, तो ये ऑप्शन आप एलिमिनेट कर दीजिए। जहां जहां अति चढ़ाई यानी बी ऑप्शन है वो उसको खत्म कर दीजिए, तो वन खत्म हो गया, थ्री खत्म हो गया और फोर खत्म हो गया। तो केवल बी ऑप्शन को ही देखकर ये तीन ऑप्शन खत्म हो गए। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन टू। नेक्स्ट सवाल है कि पृथ्वी की गति के बारे में दिए गए निम्नलिखित कथनों यानी ए और बी पर विचार करें तथा सही विकल्प का चुनाव करें। तो पृथ्वी को अपने अक्ष पर घूमना घूर्णन कहलाता है, बिल्कुल सही है कि पृथ्वी के अपने अक्ष पर घूमना, घूमना क्या कहलाता है? घूर्णन कहलाता है। पृथ्वी का अक्ष एक काल्पनिक रेखा है जो अपनी कक्ष से साढ़े तैंतीस डिग्री, साढ़े तैंतीस नहीं है, साढ़े तेईस डिग्री है, याद रखना है। तो बी तो गलत हो गया, लेकिन ए सही है, सही कथन हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, अकबर ने निम्नलिखित में से किस सरदारों को वत वेतन जागीर दिया था? तो याद रखना है सिसोदिया राजपूत को अकबर ने क्या दिया था? जागीर दिया था। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट सवाल है कि ए और बी कथनों का सर्वोच्चता के संदर्भ में विचार कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए। सवाल है कि कंपनी ने दावा किया कि उसका अधिकार सर्वोच्च नहीं था, तो यह गलत है। अपने हितों की रक्षा के लिए भारतीय रियासतों का अधिग्रहण करने या उनको अधिग्रहण की धमकी देने अधिकार कंपनी अपने पास मानती थी, तो बिल्कुल यह सही है। तो ए गलत है किंतु बी क्या है दोस्तों? सही है। नेक्स्ट सवाल है, संकल्पनाएं हैं, मतलब स्तंभ वन को स्तंभ दो से मैच करना है आपको। एक तरफ है संकल्पनाएं और दूसरा तरफ क्या है? उदाहरण। तो अगर आप देखें तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? भाव, भेदभाव क्या हो जाएगा? तो भेदभाव हो जाएगा महिलाओं को रोजगार की अनुमति नहीं है क्योंकि वह परिवार शुरू कर रही हैं या वह गर्भवती हैं, ये हो जाएगा। बी असमानता क्या हो जाएगा? समान कार्य के लिए अलग वेतन, ये असमानता को दर्शाएगा। रूढ़िवादिता क्या हो जाएगा? तो रूढ़िवादिता हो जाएगा कि लड़कियां खाना बनाने, भोजन पकाने में अच्छी। और पूर्व धारणाएं क्या हो जाएगा? तो पूर्व धारणाएं हो जाएगा ग्रामवासी अंधविश्वासी। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन फोर। नेक्स्ट सवाल है कि दिए गए कथनों ए तथा आर पर विचार कीजिए तथा सही विकल्प को चुनिए। जो स्थान ग्रीनविच के पश्चिम है उनका समय ग्रीनविच से पीछे रहता है, तो यह जो है दोस्तों गलत है। पृथ्वी पूर्व से पश्चिम की ओर चक्कर लगाती है और सूर्य पूर्व दिशा में चलती है, तो पृथ्वी जो है दोस्तों पश्चिम से पूर्व जो होता है चक्कर लगाता है, याद रखना है, घूमता है। तो ये तो स्टेटमेंट, ये भी स्टेटमेंट क्या है, गलत हो गया। तो दोनों के दोनों स्टेटमेंट जो है दोस्तों वह क्या है, गलत दिए गए हैं।
मेरे अकॉर्डिंग इसका आंसर जो होना चाहिए दोस्तों ए सही किंतु आर गलत होना चाहिए, क्योंकि ग्रीनविच के पश्चिम में जीरो डिग्री देशांतर को ग्रीनविच समय माना गया और इसके पश्चिम में जाने पे और इसका समय पीछे रहेगा। और जैसे भारत का मानक समय रेखा ग्रीनविच से कितना आगे तो साढ़े पाँच घंटा आगे है, तो ये पूरब में है और ये पश्चिम में, तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा थ्री, ए सही है किंतु आर गलत है। नेक्स्ट है, एक बड़े आधार और पतली चोटी वाले जनसंख्या पिरामिड दर्शाता है, तो यह क्या दर्शाता है दोस्तों? तो याद रखना उच्च जन्म दर दर्शाता है, तुलनात्मक रूप से अधिक युवा जनसंख्या दर्शाता है, शिशुओं शिशुओं में मृत्यु की अधिक दर या संख्या को यह दर्शाता है। करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, सी और डी। नेक्स्ट सवाल है, निम्नलिखित युगलों का मिलान की कीजिए और उपयुक्त विकल्प का चुनाव कीजिए। आग्नेय शैल, तो आग्नेय शैल होगा द्रवित मैग्मा, ठंडा जब होता है तो आग्नेय शैल बनता है। अवसादी शैल क्या होता है? तो अवसादी शैल होता है दोस्तों हवा और जल आदि के द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचकर जमा कर दिए जाते हैं, यानी परदार चट्टानें ये होती हैं। कायांतरित शैल क्या हो जाएगा? उच्च दाब और दाब के कारण आग्नेय और अवसादी चट्टानें जब परिवर्तित होती है तो वो कायांतरित शैल का रूप ले लेती है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन टू। नेक्स्ट सवाल है कि अमेजन बेसिन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो कौन सा कथन सही है? तो याद रखना पूरे वर्ष गर्म और नम जलवायु रहती है, बिल्कुल सही है। यहाँ लोग कर्तन और दहन कृषि करते हैं, बिल्कुल सही है। लोग मुक्तः धान उगाते हैं, बिल्कुल सही है। बेसिन में कई स्थानों तक पहुंचने के लिए हवाई जहाज और हेलीकॉप्टर का भी उपयोग किया जाता है। यह स्टेटमेंट जो है दोस्तों इसमें गलत दिया गया। नेक्स्ट हमारा सवाल है कि लद्दाख के बारे में दिए गए निम्न कथनों पर विचार कीजिए और सही विकल्प का चयन कीजिए। सही क्या है? तो लद्दाख से होकर बहुत सी नदियां बहती है, बिल्कुल सही है। अधिक ऊंचाई होने के कारण यहाँ की जलवायु अत्यधिक ठंडी है, बिल्कुल सही है। यह बर्फीली हवाओं और तेज जलाने वाले ताप का अनुभव करता कराता है, यह भी बिल्कुल सही है। सी इसमें गलत दिया है कि हिमालय के वृष्टि छाया क्षेत्र में होने के बावजूद यहाँ उच्च वर्षा पाई जाती है, यह बिल्कुल गलत स्टेटमेंट इसमें दिया गया। नेक्स्ट सवाल है कि आरंभिक वर्षों में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अंग्रेजों के खिलाफ बहुत सारे आर्थिक मुद्दे उठाए, सही उत्तर का चुनाव कीजिए। तो सही उत्तर इसका जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? एक, दो और तीन। नेक्स्ट सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन अशोक के धम्म के विषय में सही है? तो अशोक के धम्म के विषय में कौन सा सही है? याद रखना है, इसमें किसी देवता की पूजा का पूजा की आवश्यकता नहीं है, बिल्कुल सही है। इसमें किसी बलि कर्मकांड की आवश्यकता नहीं थी, यह भी बिल्कुल सही है। धम्म के विचार बुद्ध के उपदेश से प्रेरित है, तो यह भी बिल्कुल सही है दोस्तों। लोगों को धम्म की शिक्षा देने के लिए अशोक ने बौद्ध भिक्षु को नियुक्त किया था, तो यह बिल्कुल गलत है कि बौद्ध भिक्षु को इसने नियुक्त नहीं किया था, बल्कि जगह जगह पर इसने क्या क्या कराया था, स्तंभों पर ये धम्म की नीति जो भी थी उसको क्या कराया था, खुदवाया था ताकि जनता उसे देख सके।
नेक्स्ट है हमारा सवाल कि नीचे दो कथन ए और बी दिए गए हैं। श्री नारायण श्री नारायण गुरु के संदर्भ में कौन सा कथन सही है आपको चुनना है। तो याद रखना है कि उनके अनुसार सारी मानवता की एक ही जाति है, बिल्कुल सही है। उन्होंने सभी को सभी गुरुओं में विश्वास रखने के लिए प्रेरित किया, तो ये क्या है, गलत है। करेक्ट आंसर हो जाएगा थ्री। फोर्टी फाइव को देखें तो अतीत में व्यक्तियों व वस्तुओं के संदर्भ में निम्नलिखित का मिलान कीजिए और उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। बेड़ी गाजा श्रेणी है, एडेटाइन पात्र है और गृहपति है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, गेड़ी गाजा हो जाएगा भरूच में। श्रेणी की अगर हम बात करें तो ये क्या हो जाएगा, शिल्पकार और व्यापारियों का संघ कहलाता था। एडेटाइन पात्र की अगर हम बात करें तो सी का क्या हो जाएगा, स्वतंत्र कृषक और गृहपति कौन था, तो मुहर लगाने वाला चमकदार बर्तन। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। नेक्स्ट सवाल है कि वायुमंडल की किस परत में वायु की सबसे बहुत पतली परत होती है, तो याद रखना है एक्सोस्फीयर यानी बहिर्मंडल में। नेक्स्ट हमारा सवाल है दोस्तों कि विविधता में एकता मुहावरे किसने दिए थे, तो ये पंडित जवाहरलाल नेहरू ने दिया था। नेक्स्ट हमारा सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा कथन बारहवीं सदी की मंदिर निर्माण में प्रयुक्त शिल्प विज्ञान तकनीक के विकास के बारे में सही है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों सही नहीं है, यानी अधिरचना का भार शिखरों पर डाल दिया जाता था, यह स्टेटमेंट गलत है। निर्माण में बलुआ पत्थर व पत्थर के छोटे टुकड़े के मिश्रण का तेजी से प्रयोग होने लगा, यह भी स्टेटमेंट गलत है। नेक्स्ट सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्राम भोजक के लिए सही नहीं है? तो याद रखना यह न्यायाधीश और पुलिस का काम नहीं करते थे, यह सही नहीं है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा ये कौन से युग में सही सुमेलित है? तो याद रखना है कॉफी ठंडी और शुष्क जलवायु में, तो चाय पाया जाता है ठंडी और शुष्क जलवायु में, और कॉफी जो होता है गर्म और क्या पाया जाता है, गर्म जलवायु और उच्च वर्षा में यह पाया जाता है। तो सही विकल्प ना तो एक है ना ही बी है, करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट हमारा सवाल है कि भूतपूर्व रियासत श्रेणी लागू थी, तो याद रखना उन्नीस सौ सैंतालीस से अड़तालीस और छप्पन के बीच जब उन्हें प्रशासनिक इकाई के रूप में मान्यता मिली तब। नेक्स्ट सवाल है, उन्नीसवीं शताब्दी के सदी के औपनिवेशिक भारत में लड़कियों को घर पर नहीं पढ़ाया जाता था, क्यों नहीं पढ़ाया जाता था? करेक्ट आंसर हो जाएगा वे लोग मानते थे कि सार्वजनिक स्थानों पर जाने से वे बिगड़ जाएंगी और लोग अपनी संबंधियों व मित्रों से उनकी शिक्षा के तथ्य छुपाना चाहते थे। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा केसरी नामक अखबार जो ब्रिटिश शासन का कट्टर आलोचक बन गया था का संपादक था? तो केसरी और मराठी किनके द्वारा लिखा गया था? तो बाल गंगाधर तिलक के द्वारा। करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट हमारा सवाल है, पृथ्वी के मंडल दिया गया और विशेषता स्थल मंडल। तो स्थल मंडल में क्या होगा? तो स्थल मंडल में स्थल मंडल जो है चट्टानों और खनिजों से बना हुआ है। जल मंडल में क्या हो जाएगा? जल मंडल में हो जाएगा जल के विभिन्न स्रोत। वायुमंडल में हो जाएगा वायु की पतली परत और जैव मंडल हो जाएगा पादप और जीव जंतु। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। नेक्स्ट हमारा सवाल है कि दो नीचे दो कथन ए और बी उन्नीसवीं सदी में चमड़े के काम करने वाले को संदर्भ में है, कौन सा सही है आपको ये बताना है। तो याद रखना है कि पहले विश्व युद्ध के दौरान सेना के लिए जूतों की जबरदस्त मांग पैदा होगी, बिल्कुल सही है। समान जातियों के गरीब लोगों ने इस अवसर को देखा और सेना हेतु जूते आपूर्ति के लिए तैयार हो गए, यह भी बिल्कुल सही, करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन। नेक्स्ट है मुगल राजस्व व्यवस्था जिसमें हर फसल के लिए राजस्व की दर अलग सूची बनाई गई थी उसे क्या कहा था? तो इसे जब्ती प्रणाली कहा गया था। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा सवाल है कि भारत में केंद्रीय सरकार न्यायालयों के खुलने का समय नौ बजे यानी भारतीय मानक समय के अकॉर्डिंग, जो चेन्नई के पास क्रमशः अस्सी डिग्री पूर्वी देशांतर तथा ईटानगर के पास बिरानवे डिग्री पैंतालीस मिनट पूर्व देशांतर के पास स्थित केंद्रीय सरकार कार्यालय के खुलने का स्थानीय समय क्रमशः क्या होगा? तो इनका समय हो जाएगा क्रमशः सुबह आठ बजकर पचास मिनट और सुबह नौ बज के इकतालीस मिनट। नेक्स्ट है, सरकार ने ऐसे कानून पारित किए जिसने उन संगठनों में बालवाड़ी यानी क्रेश सुविधा अनिवार्य किया जहां महिला कर्मचारी की संख्या खाली स्थान से अधिक है, तो याद रखना तीस से अधिक है। नेक्स्ट सवाल है कि पृथ्वी की शैलें व शैलें जो पृथ्वी के निर्माण के तीस करोड़ पश्चात बनी वो कौन सी है? तो पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में स्थित है, याद रखेंगे। करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट, इतिहास की गूढ़ लिपि का अर्थ निकालने या लिखने में पुरातत्वविद एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। निम्नलिखित में से उनके काम की प्रकृति के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? तो याद रखना जानवरों, पक्षी और मछली की हड्डियां ढूंढना, यह कथन इसमें गलत दिया हुआ है। नेक्स्ट सवाल है कि सामाजिक विज्ञान में परियोजना पद्धति में शामिल है, तो इसमें क्या शामिल है? ए, सी और डी, यानी गतिविधि शामिल है इसमें, इसमें प्रयोग और वर्णन शामिल है, याद रखना चर्चा इसमें शामिल नहीं है। नेक्स्ट हमारा सवाल है कि नैदानिक मूल्यांकन, जिसको हम लोग क्या करते हैं, डायग्नोस्टिक एवोल्यू इवैल्यूएशन कहते हैं, डायग्नोस्टिक एवेल्युएशन कहते हैं, का प्रयोजन प्रयोजन उद्देश्य है। तो इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है दोस्तों ए और बी, यानी विद्यार्थियों के लक्षण के बारे में सूचना प्राप्त करना और विद्यार्थियों के पूर्व ज्ञान के बारे में जानना। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर। नेक्स्ट सवाल है कि सामाजिक विज्ञान की शिक्षिका बच्चों को अपनी कक्षा के लिए नियम बनाने को कहती है और यह नियम एक चार्ट पेपर पर लिखे जाते हैं। सभी बच्चे इस नियम के पालन की सहमति देते हैं। यह चार्ट कक्षा में चिपका दिया जाता है ताकि छात्र इसे संदर्भ के तौर पर प्रयोग में ला सकें। इस गतिविधि को निम्न में से किस संप्रदाय को पढ़ाने हेतु प्रारंभिक गतिविधि के रूप में लिया जाता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रजातंत्र। नेक्स्ट सवाल है 64 का राइट आंसर अगर हम बात करें, 64 का मैं आंसर बता देता हूं, एक एक करूंगा तो काफ़ी ज़्यादा यह लंबा वीडियो हो जाएगा। तो इसका हो जाएगा ए और आर दोनों सही है, लेकिन आर एक ही क्या कर रहा है दोस्तों, सही व्याख्या भी कर रहा है, याद रखेंगे। नेक्स्ट सवाल है 65 नंबर, लोकतंत्र को दर्शाने हेतु निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? इसमें कुछ डाउट दिया गया है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर जो है people are wealthy and prosperous ये सब में दिया गया है, तो इस क्वेश्चन को आप लोग मार्क करके चलिएगा, इसका आंसर अभी मैं नहीं बता रहा हूँ। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन से प्रश्न संज्ञानात्मक प्रक्रिया के विश्लेषणात्मक पक्ष को आंकते हैं? करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, बी और डी।
नेक्स्ट सवाल है, निम्नलिखित में से विकल्प निष्पक्ष सुनवाई के भूत मूलभूत तत्व हैं, ये आपसे पूछा जा रहा है। करेक्ट इसका आंसर अगर जिन लोगों ने ये एग्जाम दिया होगा तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ए, बी और डी। नेक्स्ट एक मिनट दोस्त, नेक्स्ट सवाल है कि सिक्सटी एट नंबर सवाल का राइट आंसर क्या हो जाएगा, जेनरिक दवाइयाँ, इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल है सिक्सटी नाइन नंबर, सिक्सटी नाइन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, तो सिक्सटी नाइन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ए सत्य किंतु बी, ए असत्य किंतु बी सत्य है, याद रखेंगे। सेवेंटी का राइट आंसर हो जाएगा मानवाधिकारों की वैश्विक घोषणा। नेक्स्ट सवाल है सेवेंटी वन, सेवेंटी वन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। नेक्स्ट है सेवेंटी टू, सेवेंटी टू का राइट आंसर हो जाएगा दोहरा बोझ, याद रखना है। नेक्स्ट सवाल है सेवेंटी थ्री, सेवेंटी थ्री का राइट आंसर हो जाएगा केवल ए इसमें सही दिया गया है। नेक्स्ट सवाल है सेवेंटी फोर, सेवेंटी फोर का राइट आंसर हो जाएगा ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या कर रहा है। नेक्स्ट सवाल है सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव में ए और आर दोनों सही है लेकिन ए जो है आर की व्याख्या नहीं करता है, याद रखना है। सेवेंटी फाइव का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। नेक्स्ट सवाल है सेवेंटी सिक्स, सेवेंटी सिक्स का राइट आंसर हो जाएगा अवलोकन यानी ऑब्जर्वेशन। नेक्स्ट सवाल है सेवेंटी सेवन, सेवेंटी सेवन का राइट आंसर हो जाएगा रचनात्मक और नवीनता में वृद्धि। नेक्स्ट सवाल है सेवेंटी एट नंबर, सेवेंटी एट का राइट आंसर हो जाएगा फोर ए बी तथा डी। नेक्स्ट सवाल है सेवेंटी नाइन, सेवेंटी नाइन का राइट आंसर हो जाएगा खोजबीन पूछताछ यानी इंक्वायरी मेथड। नेक्स्ट सवाल है एटी नंबर, एटी का राइट आंसर हो जाएगा ए और डी। नेक्स्ट है एटी वन, एटी वन का राइट आंसर हो जाएगा समान अवसर सुनिश्चित करने के लिए किसी के साथ विशेष व्यवहार करना, करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट सवाल है एटी टू, एटी टू का राइट आंसर हो जाएगा बी सी डी और ई, ये सभी सही हैं। नेक्स्ट सवाल है एटी थ्री, एटी थ्री का राइट आंसर हो जाएगा बी और सी यानी प्रवासी श्रमिक मजदूर और कृषि संघ। 84 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, फ्रांसीसी क्रांति से संबंधित है, भारतीय संविधान में स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व। नेक्स्ट है 85 नंबर क्वेश्चन, 85 का राइट आंसर हो जाएगा बी और डी। नेक्स्ट सवाल है 86 नंबर, 86 का राइट आंसर हो जाएगा भारत के किस क्षेत्र में आदिवासी समुदाय की संख्या सबसे अधिक है, पूर्वी भारत में, करेक्ट आंसर हो जाएगा थ्री। 87 की अगर बात करें तो 87 का राइट आंसर हो जाएगा ए और आर दोनों सही है और ए आर की सही व्याख्या कर रहा है। नेक्स्ट है एटी एट, एटी एट का राइट आंसर हो जाएगा फोर, विषम यादृच्छिक समूह जो किसी खेल पर आधारित है। नेक्स्ट है एटी नाइन, एटी नाइन का राइट आंसर हो जाएगा अनेक परिप्रेक्ष्यों और विविध दृष्टिकोणों को सम्मिलित करना। नेक्स्ट सवाल है नाइनटीन नंबर, लोगों और सरकार के बीच संबंध, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब लोग भाषा यानी हिंदी, जिनका भी पेपर में भाषा वन हिंदी का रहा होगा वो यहाँ से देखकर मिला सकते हैं। नाइन्टी वन का राइट आंसर हो जाएगा जो मानवीय सत्यता की व्याख्या करें, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नाइन्टी टू का राइट आंसर हो जाएगा काल जैसे तत्पर है हर काल में प्रासंगिक हो। नाइन्टी थ्री का राइट आंसर हो जाएगा जो समाज को जागरूकता करें, ये हो जाएगा। साहित्यकारों ने समाज के किस स्थान की पहचान करने का प्रयास किया तो बिखरता हुआ समाज। नेक्स्ट गद्यांश के अनुसार साहित्य के किस तरह की संज्ञा चिंता झलकती है, तो याद रखना है मूल्यों के बिखरने की। वृक्ष विशृंखलित में प्रत्यय कौन सा है? तो इत प्रत्यय है इसमें। समाज में के बदतर होने की स्थिति वाक्य में रेखांकित शब्दों का अर्थ क्या है? तो अत्यधिक बुरा याद रखना है। थ्री इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। विश्वास शब्द का अर्थ है तो निश्चित धारणा, समाज को गति प्रदान करता है तो साहित्य करता है। और ये प्रधान से रिलेटेड सवाल है, दी, दिवस दिवसावसन का संधि विच्छेद क्या है? तो दिवस प्लस अवसान कहा जाता है, दिवसासान। नेक्स्ट पदांत में किस किसका चित्रण हुआ याद रखना है, प्रकृति का चित्रण हुआ है। हृदय की रानी किसे कहा गया? तो संध्या को कहा गया है। संध्या सुंदरी किस तरह के आकाश में उड़ रही है? याद रखना है, बादलों से भरे आकाश में उड़ रही है। किसके हंसने की बात की गई है? तारों की। पदांश के किस अलंकार का प्रयोग अधिक मुखरित है? तो याद रखना है मानवीकरण का। नेक्स्ट है अध्यापक, शिक्षार्थी और सामग्री पर टेस्ट एवं आकलन का प्रभाव क्या कहलाता है? तो कक्षाईय प्रभाव कहलाता है। थ्री होगा इसका। विद्यालयों को योगात्मक द्विभाषावाद का अनुसरण करना चाहिए, क्यों? याद रखना बच्चे की संस्कृति और भाषा को महत्व देता है। भाषागत कार्य जैसे स्वर शैली, तान, बालाघात और लय को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है काव्य कहा जाता है। भारत में भाषाओं के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? तो संस्कृत आधुनिक भारतीय भाषा गलत है। भाषा की कक्षा यानी 110 का राइट आंसर हो जाएगा निर्देश और परामर्श। नेक्स्ट है वन हंड्रेड इलेवन, इसका राइट आंसर हो जाएगा थ्री, अवकाश के दौरान कही जाने से संबंधित पाठ्य सामग्री परिचित करवाना। 112 का राइट आंसर हो जाएगा व्यवहारवादी। 113 का राइट आंसर हो जाएगा कथानक यानी प्लॉट। 114 का राइट आंसर हो जाएगा रोल प्ले। नेक्स्ट है 115, 115 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। 116 का हो जाएगा रिकॉर्डिंग, रिकॉर्डिंग को थोड़ा सा रोकना, यह इसका राइट आंसर हो जाएगा। 117 का राइट आंसर हो जाएगा संपीड़न से सामाजिक संबद्धता स्थापित करना है। 118 का राइट आंसर हो जाएगा श्रवण और पठन। श्रवण में क्या शामिल है याद रखना, ध्वनि सुनना, ध्वनि जैसी, श्रवण में साथ ध्वनि सुनना, ध्वनि जैसी तदनुसार डिकोड करना या ध्वनि की पहचान करने या और उनसे अर्थ निकालना। तो ज़्यादा करेक्ट आंसर फोर होगा, ध्वनि की पहचान करना और उनसे अर्थ निकालना। कॉलम ए को कॉलम दो से मैच कराना, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। फिर है लैंग्वेज PAPER टू, जिनका संस्कृत रहा होगा वो देखेंगे यहाँ पर। तो 121 का राइट आंसर हो जाएगा ए। सर्वव्य इतस्तिमान पदे का विभक्त किम च वचनम अस्ति, तो ये हो जाएगा चतुर्विभक्ति बहुवचनम। 123 का हो जाएगा सजीवा, इसका 124 का हो जाएगा टू। 125 का हो जाएगा उपजीव्यम, 126 का हो जाएगा वन।
साहित्य वन ट्वेंटी सेवन का हो जाएगा फोर, वन ट्वेंटी एट का हो जाएगा थ्री, वन ट्वेंटी नाइन का हो जाएगा फोर, याद रखना वन थर्टी का हो जाएगा थ्री, वन थर्टी वन का हो जाएगा टू यानी गौरवम, वन थर्टी टू का हो जाएगा पुरुषा, वन थर्टी थ्री का हो जाएगा टू, वन थर्टी फोर का हो जाएगा फोर, वन थर्टी फाइव का हो जाएगा अलौकिक गुणे, वन थर्टी सिक्स का हो जाएगा पैडलेट यानी फोर, वन थर्टी सेवन का हो जाएगा पत्र लेखनी परीक्षा यानी पेन पेंसिल टेस्ट, वन थर्टी एट का हो जाएगा वन, वन थर्टी नाइन का हो जाएगा फोर, वन हंड्रेड फोर्टी वन का हो जाएगा फोर्टी का हो जाएगा वन और वन हंड्रेड फोर्टी वन का हो जाएगा थ्री, वन फोर्टी टू का हो जाएगा क्या दोस्तों वन, वन फोर्टी थ्री का हो जाएगा वन, वन फोर्टी फोर का हो जाएगा थ्री, वन फोर्टी फाइव का हो जाएगा वन, वन, वन फोर्टी सिक्स का हो जाएगा क्या वन, वन फोर्टी सेवन का हो जाएगा वन यानी behaviourist. Next one forty eight, one forty eight का हो जाएगा वन, ए और बी क्या है द्वे सत्य हैं, याद रखेंगे। वन फोर्टी नाइन का क्या हो जाएगा थ्री हो जाएगा, वन फिफ्टी का हो जाएगा नीति कथा यानी फेबल। तो ये था संस्कृत का PAPER 2, याद रखेंगे। तो इस वीडियो में हम लोगों ने दोस्तों सामाजिक विज्ञान यानी SST से रिलेटेड जो सवाल पूछे गए थे, सीडीपी से रिलेटेड जो सवाल पूछे गए थे, जिनका भी भाषा वन यानी पेपर, PAPER 2 में लैंग्वेज वन सेलेक्ट किया होगा उन्होंने हिंदी, और लैंग्वेज टू जिन्होंने संस्कृत को सेलेक्ट किया होगा तो उसको मैंने यहाँ पर जो भी answer key थे उसको मैंने डिस्कस कर दिया है। तो जिन लोगों को यह वीडियो पसंद आई हो दोस्तों तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और जो लोग हमारे चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन समय-समय पर आपको मिलती रहे। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, थैंक यू।